नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे best kidney diet channel stop kidney dialysis में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी जरूरी जानकारी देते हैं। ऐसे ही आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक खास विषय। आज हम आपको बताएंगे कि uric acid बढ़ने पर कौन से आहार लेने चाहिए। बॉडी में purine की मात्रा का बढ़ना आपके अनावश्यक आहार की वजह से होता है और इसके अलावा जब आप अपने आहार में हरी पत्तेदार सब्जियों का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो इससे आपकी बॉडी में uric acid बढ़ने की समस्या हो जाती है। ये आपकी किडनी को खराब कर सकती है। जब आपकी बॉडी में uric acid बढ़ता है तो इससे न सिर्फ आपकी किडनी बल्कि आपकी बॉडी में काफ़ी सारी परेशानियां आने लगती हैं। तो इस समस्या को रोकने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने रोज़ाना के आहार में कुछ बदलाव करें, जिसमें आप रोज़ाना सुबह के समय दो से तीन अखरोट ज़रूर खाएं। ऐसा करने से बढ़ा हुआ uric acid धीरे-धीरे कम होने लगेगा। जिनका uric acid बढ़ा हुआ होता है उन्हें अपने आहार में high fiber foods जैसे oatmeal, दलिया, beans, brown rice लेने चाहिए। ये आपकी बॉडी में uric acid बढ़ने की समस्या को कम करते हैं। अगर आप बेकिंग सोडा diet में लेते हैं तो इससे आपका बढ़ा हुआ uric acid सामान्य रहता है। uric acid कम करने के लिए आप एक चम्मच बेकिंग सोडा को एक गिलास पानी में मिलाएं और इसका सेवन करें। रोजाना अजवाइन का सेवन भी आपके uric acid को कम करने में सहायक होता है। विटामिन सी से भरी चीजों का सेवन भी आपके बढ़ते uric acid को कम करने में सहायक माना गया है। सेब के सिरके का सेवन आपके बढ़ते uric acid को कम करने में सहायता करता है। रोजाना सलाद जरूर खाएं और सलाद में खीरे का सेवन जरूर करें। तो इस तरह के आहार जिसमें पानी की मात्रा हो, इन सभी आहारों का सेवन आपकी बॉडी में uric acid को कम करने में मदद करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। हम फिर आएंगे एक नए विषय के साथ। अगर आप या आपका कोई अपना किडनी के रोग से परेशान है तो आप हमें अपनी समस्या नीचे दिए गए गूगल फॉर्म में लिखकर भेज सकते हैं। हमारी टीम आपसे 24 घंटे के अंदर खुद संपर्क करेगी। हमारे best kidney diet channel पर आने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए धन्यवाद।